स्वास्त्य हम सब के लिए एक प्राकृतिक वरदान है बीमार होने के बाद इलाज करने से अच्छा है कि हम बीमार ही ना हो। हाँ, सही सुना आपने। हमारा आयुरेज शास्त्र ऐसी ऐसी चमतकारी वनस्पतियों एवं फलो फुलों से भरा है जिनका उचित पद्धतियों से सेवन करने पर हम स्वस्त शरीर एवं जीवन शेलिप पास सकते हैं। शरीर की इम्मिनिटी या रोगप्रतिकार शक्ती बढ़ाना हमारा मूल उद्धेश होना चाहिए। किसे भी बीमारी की जड़ को अगर हम अपने अंगों में पनपने ही नहीं देंगे तो स्वास्थ पाना आसान हो जाता है। सनेज कमपनी का अईरेज वेदामृत ऐसे ही चमतकारी अईरुवेदी घटकों से भरा हुआ है। नाम के अनुसार ये शरीर को अमृत तुल्य प्रतिकार शक्ती देता है। ताकि हम बीमारीयों से दूर रहे। जानते हैं इसके घटक और उपियोग। अमृता गुडुची के गुणों के कारण ही आईरुवेद में इसका नाम अमृता रखा गया है। आईरुवेद के अनुसार पाचन संबंधी रोगों के अलावा किलोई सास संबंधी रोगों से जैसे की अस्थमा और खासी से भी आराम दिलाने में काफी फायदे मंद है। आमला इसमें खूब सारा विटामिन C होता है। प्रति दिन आवला खाने से दिल की बिमारियों से बचा जा सकता है। आवला में पाए जाने वाले विटामिन्स कोल्ड और वाइरस से लड़ने के लिए इम्मून सिस्टिम को मजबुत बनाते हैं जिससे शरीर इन बिमारियों से बचा रहता है। अश्वगंधा इसके नियमित सेवन से मानसिक संतुलन बना रहता है और अच्छी नींद आती है। अश्वगंधा में मौजुद ऑक्सिडन्ट आपके इम्मून सिस्टिम को मजबुत बनाने का काम करता है। जो आपको सर्दी जुकाम जैसी बिमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। अश्वगंधा वाइट ब्लड सेल्स और रेड ब्लड सेल्स दोनों को बढ़ाने का काम करता है। जो कई गंभीर शारीरिक समस्याओं में लावदायक है। अरजुन और दालचिनी यहां रुदर रोगियों के लिए फायदे मन है। कैंसर रोधी गुनों से भरपूर, डैवेटीज को नियंत्रित रखता है, ब्लड सर्कूलेशन को बहतर करता है। रक्तो को शुद्ध करता है, त्वचा को अलरजी से बचाता है, यहां त्वचा को निखरने का तथा शीत पित्त में आराम धिलाने का काम करता है। ब्राम्ही, आयर्वेट के अनुसार ब्राम्ही बुद्धिवर्दक, पित्त नाशक, मजबुत, यादधाश, ठंड़क देने के साथ शरीर से विशेले पधार्तों को बाहर निकालता है। कर्फ को दूर करने के अलावा यह खोन को साफ कर त्वचा संबंधी रोगों में भी फायदे मन है। रुदै की दिर्बलता में इसका प्रयोग अतिवत्तम है। द्राक्ष, पाचन तंत्र दुरुस करता है, आस्टियो पोरोसे इसकी समस्या में लाबकारी है, अनीमिया की समस्या दूर करता है, हाट को सेहत मन रखता है, डालचिनी, ग्रीन टी, अद्रक, मोरिंगा, तुलसी, यश्टी मधूस, शहर, ये सारे घटक अंटी से भरपूर है, और ये इमिनिटी बूस्ट करते है, फायदे, वेदामरूत नियमित लेने से रोगप्रतिकार शम्ता बढ़ती है, यह इमिनिटी बढ़ाने का काम करता है, इसके घटक आखों की रोशनी भी बढ़ाते है, कोलेस्टरॉल नियंत्रित रहता है, लीवर का कार ये सही ढंग से चलता है, और पाचन तंत्र सुधारता है, वजन नियंत्रित करने में भी सहायक है, मानसिक तनाव दूर होकर अच्छी नीद आती है, उपयोग विधी, 3-5 बुंदे वेदामरूत 100 मिलिलिलिटर गुनगुने पानी में मिला कर पिये, अगर रात में लेना है तो खाने के 2 घंटे पाद ले, अपनी सेहत का पूरा खयाल है रखना, तो सनेज का आयूरेज विधामरूत है लाना